NEET MBBS admission 2023 आपके Score पर कौन सा Medical college मिलेगा इस साल, जानिए इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, आपको मालूम होगा कि अब नीट 2023 की काउंसलिंग शुरू होने वाली है। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि किस स्टेट में आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है आपके नीट के Score पर, क्योंकि यह रूल स्टेट काउंसिल में ही लागू होगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें व अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना न भूलें, ताकि वो भी नीट काउंसलिंग में इस इंफॉर्मेशन का फायदा ले सकें। तो आओ जाने हैं कि क्या संभावनाएं हैं आपके नीट के Score पर कौन कॉलेज आपको मिल सकता है और क्या रहेगी उस कॉलेज की फीस।
आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपके मार्क्स पर आपको कहां पर प्राइवेट Medical college मिल सकती है, यानी कि जिस स्टूडेंट के 500 मार्क्स हैं, 450 मार्क्स हैं, 400 हैं, 300 हैं, 200 हैं, 100 हैं और वो प्राइवेट Medical college में एडमिशन लेना चाहते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट की कट ऑफ तो मैं ऑलरेडी प्रेडिक्ट कर चुका हूं, उस रेंज में वो स्टूडेंट नहीं आ रहे हैं, तो उनके लिए प्राइवेट Medical college की कहां कहां पॉसिबिलिटी है, कितने मार्क्स पर आपको प्राइवेट Medical college मिल जाएगा, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। राउंड वाइज मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से स्टेट में आपको कौन से राउंड में Medical college मिल सकती है, कितनी Score पर वो कॉलेज मिल सकती है। उससे पहले मैं आपको एक रूलिंग बता देता हूं। इंडिया में रूल यह है कि जो कैंडिडेट्स जिस स्टेट की डोमिसाइल रखता है उस स्टेट के गवर्नमेंट और प्राइवेट Medical college में एडमिशन ले सकता है स्टेट कोटा के तहत। ऑल इंडिया कोटा तो डोमिसाइल फ्री है, ऑल इंडिया कोटा में तो कोई स्टेट का कोई भी कैंडिडेट एडमिशन ले सकता है, लेकिन स्टेट कोटा के लिए जो कैंडिडेट जिस स्टेट की डोमिसाइल रखता है उस स्टेट के गवर्नमेंट Medical college और प्राइवेट Medical college में एडमिशन ले सकता है। ये रूल है अभी डोमिसाइल का। अब कुछ स्टेट ऐसे हैं जो अपनी स्टेट में दूसरे स्टेट के कैंडिडेट को प्राइवेट Medical college में अलाउ करते हैं। गवर्नमेंट में तो कोई अलाउ करता नहीं है, किसी भी स्टेट में दूसरे स्टेट का कैंडिडेट 85% के लिए कोई एडमिशन नहीं ले सकता, लेकिन कुछ स्टेट ऐसे हैं जो प्राइवेट Medical college में अदर स्टेट कैंडिडेट को अलाउ करते हैं, जिन्हें ओपन कोटा कहा जाता है। जैसे कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्रा, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, ये सारे ओपन स्टेट हैं। लेकिन कुछ ऐसे स्टेट हैं जो अपने स्टेट के अलावा दूसरे कैंडिडेट्स को, दूसरे स्टेट के कैंडिडेट्स को प्राइवेट Medical college में भी अलाउ नहीं करते हैं, उन्हें क्लोज स्टेट कहा जाता है। जैसे महाराष्ट्र है, एमपी, उड़ीसा, गुजरात, ऐसे काफी सारे स्टेट्स हैं जो दूसरे कैंडिडेट को, दूसरे स्टेट के कैंडिडेट को अलाउ नहीं करते हैं, उन्हें क्लोज स्टेट कहा जाता है। तो आज मैं इस वीडियो में उन स्टेट्स की कट ऑफ के बारे में बताऊंगा जो ओपन स्टेट हैं, यानी कि जिन कैंडिडेट्स के मार्क्स गवर्नमेंट की जो लेवल है उस पर नहीं आ रहे हैं, उनमें उनका एडमिशन नहीं हो रहा है गवर्नमेंट Medical college में, जिनके 500, 400, 450, 300, 350, 200, 250, 100, 150 इस प्रकार से स्कोर आ रहा है उनका, तो उनको कहां कहां पर प्राइवेट Medical college की पॉसिबिलिटी है, कौन से राउंड में उनको कॉलेज मिल सकता है, इस विषय पर हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं उन ओपन स्टेट्स के बारे में जिनकी कट ऑफ क्या रह सकती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं केरला स्टेट के बारे में। केरला स्टेट इस साल की सबसे कम फीस वाला कॉलेज माना जाता है, स्टेट माना जाता है, यानी कि सेवन लाख से इसकी फीस स्टार्ट होती है। सेवन लाख से इसकी फीस स्टार्ट होती है केरला स्टेट की। अगर इसकी राउंड वाइज कट ऑफ की बात करें तो फर्स्ट राउंड में 550 कट ऑफ रह सकती है, सेकेंड राउंड में 525 कट ऑफ रह सकती है और लास्ट राउंड में 450 कट ऑफ रह सकती है केरला स्टेट की, क्योंकि इसकी फीस आज की डेट में सबसे कम है। हालांकि ये सात लाख रुपए की जो फीस है, ये ट्यूशन फीस ये है, ये भी कम नहीं है और इस पे अदर एक्सपेंस लगा के ये टेन लाख पड़ जाता है, लेकिन अगर कंपेयर करें तो टेन लाख से डाउन और कोई कॉलेज की फीस नहीं है यहां पर। तो सबसे कम फीस वाला स्टेट यही है केरला स्टेट, जिसकी कट ऑफ 450 लास्ट राउंड तक जा सकती है। अब इसके बाद बात करें हम कर्नाटका स्टेट की, यह भी एक पॉपुलर स्टेट है। यहाँ पर भी यहाँ के प्राइवेट Medical college में जो नॉर्थ ईस्ट के स्टूडेंट हैं वो काफी जाते हैं, जो हरियाणा, राजस्थान, यूपी, बिहार इस तरह इस तरफ के स्टूडेंट यहाँ पर काफी एडमिशन लेते हैं। और इसके अगर राउंड वाइज कट ऑफ की बात करें तो 490, 480, 420, यानी कि फर्स्ट राउंड में 490 कट ऑफ जा सकती है, सॉरी यहाँ पर 490 कट ऑफ जा सकती है फर्स्ट राउंड में, सेकंड राउंड में 480 जा सकती है और लास्ट राउंड में 420 कट ऑफ जा सकती है कर्नाटका स्टेट के लिए। ये कर्नाटका स्टेट के लिए इतनी कट ऑफ जा सकती है फर्स्ट राउंड, सेकंड राउंड और लास्ट राउंड में। अब बात करें हम छत्तीसगढ़ स्टेट की, ये भी एक पॉपुलर स्टेट है, ये भी कम फीस के लिए जाना जाता है ये छत्तीसगढ़ स्टेट। तो 520 फर्स्ट राउंड में कट ऑफ रह सकती है, 450 सेकंड राउंड में रह सकती है और 400 लास्ट राउंड में रह सकती है। तो ये हिंदी भाषी स्टेट है, इसकी वजह से कर्नाटका और केरला की बजाय लोग ज्यादा इसे पसंद करते हैं और फीस भी इन्हीं के लेवल की फीस है, इसलिए इसकी कट ऑफ इतनी जाती है, लेकिन लास्ट राउंड में इसकी कट ऑफ काफी कम चली जाती है मॉप अप राउंड में।
अब बात करें हम त्रिपुरा स्टेट की, तो त्रिपुरा स्टेट नॉर्थ ईस्ट में होने के कारण इसकी कट ऑफ 520 फर्स्ट राउंड में जा सकती है, 540 सेकंड राउंड में जा सकती है और 340 जो कट ऑफ है ये जा सकती है, सॉरी 350 कट ऑफ जा सकती है लास्ट राउंड में। ये जो कट ऑफ 540 है ये 440 कट ऑफ है, ये मैंने गलती से 540 लिख दिया है, ये 440 कट ऑफ सेकंड राउंड में जा सकती है त्रिपुरा स्टेट के लिए। इसके बाद बात करें हरियाणा स्टेट की, हिंदी भाषी स्टेट है ये भी, 350 कट ऑफ फर्स्ट राउंड की रह सकती है, 240 सेकंड राउंड की रह सकती है और लास्ट 200 तक यहाँ पर एडमिशन मिल जाता है हरियाणा स्टेट में। अब बात करें हम हरियाणा स्टेट के बाद में उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश के बारे में यहाँ काफी सारे कॉलेजेस हैं, कट ऑफ सबसे डाउन रहती है, यानी कि इंडिया का यही एक ऐसा स्टेट है जिसके अंदर सबसे कम कट ऑफ रहती है। फर्स्ट राउंड की बात करें तो 100 मार्क्स पर कॉलेज मिल जाता है, लेकिन इसकी खासियत यह है कि सेकंड राउंड और मोपअप राउंड में इसकी कट ऑफ बढ़ जाती है। सेकंड राउंड में 250 रह सकती है और लास्ट राउंड में 300 रहती है। यहाँ माइनॉरिटी के कॉलेज भी हैं, माइनॉरिटी के कॉलेज काफी कम मार्क्स पर कट ऑफ रहती है इनकी माइनॉरिटी के कॉलेज की। वैसे भी यूपी स्टेट में अभी फीस पर काफी कंट्रोल हो चुका है, फिर भी कुछ एक कॉलेज में हिडन फीस तो रहती ही है और इसकी जो फीस है वो 15 लाख रुपए तक पड़ जाती है। बिहार स्टेट की बात करें तो इसकी भी काफी फीस है बिहार स्टेट की। फर्स्ट राउंड में 200 तक सीट मिल जाएगी, सेकंड राउंड में 170 तक मिलने के चांसेज हैं और 150 तक लास्ट राउंड में मिलने की चांसेज हैं। ये जो दोनों ओपन स्टेट हैं इनमें सभी सीटों पर अदर स्टेट के कैंडिडेट एलिजिबल हैं, यानी कि प्राइवेट की सभी सीटों पर अदर स्टेट कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल हैं। बात करें हिमाचल प्रदेश की तो यहाँ महर्षि मार्कंडेश्वर एक प्राइवेट कॉलेज है सोलन में। फर्स्ट राउंड की कट ऑफ इसकी 300 रह सकती है, सेकंड राउंड की 265 और लास्ट राउंड की 250 कट ऑफ रह सकती है हिमाचल प्रदेश की। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में फीस काफी ज्यादा है, लेकिन यहाँ एक नया कॉलेज है, गौतम बुद्ध नया कॉलेज है, इसकी जो कट ऑफ है वो लास्ट कट ऑफ काफी डाउन जाती है 250 फर्स्ट राउंड में, सेकंड राउंड में 160 जा सकती है और लास्ट राउंड में 150 कट ऑफ जा सकती है। नया कॉलेज है। बाकी जोली ग्रांट जो है ये हाई रैंक पे, थोड़ी सी ज्यादा रैंक पे जाता है, फीस ज्यादा है। झारखंड में अगर बात करें तो एक प्राइवेट Medical college है और एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है टाटा। तो इसकी अगर प्राइवेट Medical college की बात करें तो प्राइवेट Medical college में 300 पर यहाँ पर फर्स्ट राउंड में, 245 पर सेकंड राउंड में और 200 पर लास्ट राउंड में सीट मिल सकती है, यानी कि मॉपअप राउंड में सीट मिल सकती है झारखंड स्टेट में।
अब बात करें नेक्स्ट स्टेट तमिलनाडु, साउथ का स्टेट है और यहाँ पर फ़र्स्ट राउंड में 420 कट ऑफ़ रह सकती है, 450 कट ऑफ़ रह सकती है, सेकंड में 280 रह सकती है और लास्ट राउंड में 200 तक कट ऑफ़ चली जाती है यहाँ पर तमिलनाडु स्टेट में। वेस्ट बंगाल में फ़ीस काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए फ़र्स्ट राउंड में 110, सेकंड राउंड में 130, थोड़ी कट ऑफ़ ज़्यादा चली जाती है और लास्ट राउंड में 125 कट ऑफ़ रह सकती है यहाँ पर। राजस्थान में सेकंड राउंड से अलाउ होते हैं कैंडिडेट, 100 मार्क्स पर कॉलेज मिल जाती है, 100 मार्क्स पर कॉलेज तो मिल जाती है लेकिन फ़ीस काफ़ी ज़्यादा होती है यहाँ। अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए भी फ़ीस काफ़ी ज़्यादा होती है, सीटें लास्ट राउंड तक इस स्टेट में बची रहती हैं। इसके बाद में बात करें हम आंध्र स्टेट की, तो आंध्रा में 470 फ़र्स्ट राउंड की कट ऑफ़ रह सकती है, 440 सेकंड राउंड की रह सकती है, 350 लास्ट राउंड की कट ऑफ़ रह सकती है। तेलंगाना स्टेट की आंध्रा से ज़्यादा कट ऑफ़ जाती है, 475 फ़र्स्ट राउंड, 420 सेकंड और 300 अगर माने हम तो लास्ट राउंड की कट ऑफ़ यहाँ जा सकती है तेलंगाना स्टेट में। पौंडीचेरी की बात करें तो फ़र्स्ट राउंड काफ़ी हाई जाता है, 500 पर जा सकती है, सेकंड राउंड 150 पर और 100 पर लास्ट राउंड की कट ऑफ़ जा सकती है। पौंडीचेरी की भी फ़ीस काफ़ी ज़्यादा है। तो हमने यहाँ देखा कि जिस स्टेट की जितनी ज़्यादा फ़ीस है कट ऑफ़ उतनी ही कम जाती है, कम फ़ीस वाले स्टेट की कट ऑफ़ ज़्यादा जाती है यहाँ पर। यही यहाँ पर ये सिस्टम है। अब बात करें डीम्ड यूनिवर्सिटी की, तो डीम्ड यूनिवर्सिटी में फ़ीस के अकॉर्डिंग स्कोर कट ऑफ़ रहती है, यानी कि अगर जिस कॉलेज की फ़ीस कम है तो उससे का स्कोर काफ़ी स्कोर पर वो कट ऑफ़ रहती है इसकी, और जो फ़ीस ज़्यादा है जिनकी जैसे किसी की 25 लाख भी है तो क्वालिफाइंग मार्क्स पर भी वो कॉलेज मिल जाती है डीम्ड यूनिवर्सिटी। तो डीम्ड यूनिवर्सिटी की कॉलेज वाइज फ़ीस है और वो फ़ीस के अकॉर्डिंग ही कट ऑफ़ इसमें डिसाइड होती है कि कितनी ज़्यादा फ़ीस है, यानी कि इसमें 10 लाख से स्टार्ट होती है। 10 लाख फ़ीस सिम्बायोसिस की है जो वुमेन कॉलेज है, 10 लाख से स्टार्ट होती है वो फ़ीस, और 25 लाख लाख फ़ीस सबसे ज़्यादा फ़ीस है जो कि रामचंद्रा की है, इसके अलावा पुणे की है, डी आर डी वाई पाटिल की, तो इनकी फ़ीस काफ़ी ज़्यादा है, 25 लाख तक मैक्सिमम फ़ीस है डीम्ड यूनिवर्सिटी की। तो ये मैंने आपको बताई है कट ऑफ़ जो ओपन स्टेट की है, प्राइवेट Medical college की है। नेक्स्ट वीडियो में आपको सेमी गवर्नमेंट Medical college के बारे में लेकर के आऊँगा, कौन से स्टेट में कौन सी सेमी Medical college है, आ, किस स्टेट में है, कितने उसकी कैटेगरी।